Welcome guys. So like आज के क्लास में गाइस जो हम टॉपिक कवर करेंगे तो गाइस हम डायनामिक routing स्टार्ट कर रहे हैं। और guys like in the real world normally आपको जो प्रोटोकॉल मिलेंगे वो OSPF और BGP and most of the question भी क्या आपसे OSPF और बीजी BGP में से पूछे जाएंगे। लाइक आज की क्लास में गाइस हम कवर करेंगे लाइक हम OSPF क्यों prefer करते हैं over any other IGP protocol. Like जो आपका EIGRP protocol है तो इसके ऊपर गाइस कंपनीज में क्या है OSPF prefer किया जाता है। Then guys हम OSPF की ट्रबल शूटिंग कवर करेंगे इस वीडियो में और then we will cover the guys OSPF convergence speed. Okay, तो कन्वर्जेंस स्पीड क्या है, अगर आपका लिंक डाउन हो गया प्राइमरी लिंक तो OSPF कितना टाइम लगाएगा सेकेंडरी लिंक पे ट्रैफिक मूव करने के ऊपर। Okay, let's start the class guys. Like तो here guys like हमारे पास क्या है, like we have very simple setup. यहाँ पे मेरे पास क्या दो ऑफिस हैं, एक मेरा ऑफिस क्या दिल्ली में है और एक ऑफिस मेरा क्या है बेंगलोर में है। तो जनरली गाइस लाइक जब आप दो ऑफिस कनेक्ट करते हो तो let's see ये गाइस मेरा जो ऑफिस है ये दिल्ली में है, तो ये इसका क्या है लैन है दिल्ली का, और then एक मेरा ऑफिस क्या है बेंगलोर में है। तो इस तरफ दोनों तरफ गाइस मैं क्या लेयर थ्री डिवाइस क्या कर दूंगा, मैं इंस्टॉल कर दूंगा, क्योंकि लाइक जो दिल्ली का लैन होगा वो अलग सबनेट होगा और बेंगलोर का लैन होगा वो क्या अलग सबनेट होगा। तो दो ऑफिस जब आप गाइस कनेक्ट करते हो तो आप क्या करते हो अपनी लाइक इंडिया में जो हमारे ISP है आप, आप उससे उन, उनसे कनेक्ट करते हो। तो जनरली गाइस लाइक अगर आप प्राइवेट लिंक परचेज कर रहे हो जिसको हम लीज लाइन भी बोल देते हैं या पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन, तो ये सारे कनेक्शन क्या होते हैं आपके लेयर टू कनेक्शन होते हैं। तो basically behind the scene guys वो क्या करते हैं MPLS layer two VPN use करते हैं। तो इस सिनेरियो में let's say मैंने करा, मैंने एयरटेल से लिंक परचेज कर रहा पॉइंट टू पॉइंट, और ये लिंक गाइस क्या है आपका लेयर टू लिंक होता है। तो लेयर टू लिंक में गाइस क्या करते हो आप, अब IP स्कीमा यूज़ करते हो तो ten dot one dot one dot one ये क्या आप दिल्ली राउटर की तरफ दे दोगे और ten dot one dot one dot two ये क्या आप बेंगलोर राउटर की तरफ दे दोगे। एंड एंड कई सेकंड लिंक मैं परचेज कर रहा हूँ किससे, लाइक जैसे टाटा से, तो रिडंडेंसी पर्पज़ के लिए। तो ये जो मेरी कनेक्टिविटी है गाइस बहुत क्रिटिकल है। तो इस केस में गाइस लाइक मैं दूसरा पॉइंट टू पॉइंट या लीज लाइन कनेक्शन खरीद रहा हूँ टाटा ISP से, और ये भी गाइस लाइक जो भी मेरा लिंक मैं टाटा से ले रहा हूँ ये मेरा क्या है लेयर टू लिंक है। ओके, तो इस केस में गाइस let's say जो मैं जो मेरा टाटा का लिंक है इसके ऊपर मैं ये सेगमेंट दे रहा हूँ प्राइवेट और one seventy two sixteen dot one dot two. Well जैसे आप ई या Cisco में दो राउटर कनेक्ट करते हो तो जो फेसिंग इंटरफेस होता है वो क्या आप सेम ही सेगमेंट कॉन्फ़िगर करते हो। ओके, तो गाइस एक्चुअल में आपकी ये डायग्राम होती है, बट लॉजिकली गाइस आपकी डायग्राम ये बन जाती है। उसके बाद गाइस आपके पास क्या दो पाथ है, आपको दिल्ली का लैन और बेंगलोर लैन में क्या कम्युनिकेशन करानी है, तो आप डेफिनेटली गाइस आपको क्या routing करनी पड़ेगी। तो इस केस में गाइस मेरे पास क्या दो पाथ हैं, तो डेफिनेटली गाइस मैं इंस्टेड ऑफ स्टैटिक routing मैं डायनामिक routing प्रोटोकॉल यूज़ करूंगा, और इस केस में गाइस जो मैं डायनामिक routing प्रोटोकॉल यूज़ करूंगा मैं OSPF use करूंगा। And the main reason guys क्या है OSPF use करने का ओवर।
any other dynamic routing protocol, like especially guys IGP, I'm talking about EIGRP और RIP. तो मेनली गाइस लाइक जो OSPF में ट्रैफिक इंजीनियरिंग है वो काफ़ी ईजी है as compare to other routing protocol. इसीलिए गाइस अगर आपके पास क्या दो पाथ है तो अगर आपको एक लिंक को OSPF में क्या है आपको प्राइमरी बनाना है और दूसरे लिंक को क्या है आपने आपको सेकेंडरी बनाना है, तो इस केस में आप क्या करोगे, आप जैसे ये मेरा लिंक बना है तो I P O S P F को कॉस्ट फाइव, तो जिस लिंक की कॉस्ट क्या आप लो रख दोगे वो लिंक क्या आपका प्राइमरी लिंक बन जाएगा, और जिस लिंक की आप कॉस्ट क्या हायर रख दोगे वो लिंक है आपका सेकेंडरी लिंक। तो if you compare this in EIGRP guys, like जो वो आपका फॉर्मूला होता है उस फॉर्मूले में क्या है लाइक जो बैंडविड्थ डिले करके एक वैल्यू आपकी कैलकुलेट होती है। अगेन गाइस वो लाइक जो आपकी बैंडविड्थ होती है वो end to end like bottleneck की बैंडविड्थ आपकी क्या कैलकुलेट होती है। जैसे अगर मैं सोर्स ए टू बी अगर मैं इस राउटर से मैट्रिक कैलकुलेट कर रहा हूँ तो अगर ये लिंक मेरा क्या है वन जी बी पी एस और ये लिंक गाइस मेरा क्या है हंड्रेड एम बी पी एस, तो like from A to B EIGRP करता है फ्रॉम एंड टू एंड का जो बोटल नेक बैंडविड्थ होती है फॉर्मूले में वो यूज़ करता है। दिस मीन्स कि अगर आप राउटर वन पे मैनेज कर रहे हो और इस इंटरफेस की अगर आप बैंडविड्थ चेंज भी कर रहे हो तो लेकिन वो इस बैंडविड्थ को यूज़ करेगा फॉर्मूले में। So that is why guys it's, it's very difficult to okay to um, like modify the traffic in EIGRP. We like EIGRP में traffic engineering क्या difficult है as compared to OSPF. Okay, and that's the main reason guys like OSPF prefer किया जाता है over EIGRP. So here let's guys मैं क्या कर रहा हूँ, अब मेरे को दो ऑफिस अब हमें क्या करने हैं, कनेक्ट करने हैं, यानी कि routing करनी है। तो इस केस में मैं OSPF use कर रहा हूँ। Then I will then guys I will show you like किस तरह मैं ईजिली एयरटेल के लिंक को प्राइमरी बनाऊंगा और टाटा के लिंक को क्या मैं सेकेंडरी बनाऊंगा। So in this scenario guys जो मेरे पास टोपोलॉजी है तो सिंपली लाइक मैं राउटर वन और राउटर टू, तो राउटर वन गाइज मेरा क्या है दिल्ली राउटर और बेंगलोर राउटर पे क्या है मैं OSPF run कर रहा हूँ। एंड आफ्टर that guys पहले हम क्या करेंगे, रीचेबिलिटी चेक करेंगे। तो मेक श्योर गाइज जब आप routing कर दोगे, क्योंकि routing का काम क्या है गाइज रीचेबिलिटी प्रोवाइड करना, तो जब आप routing कर दोगे तो दिल्ली का लैन बेंगलोर बेंगलोर लैन से क्या है कम्युनिकेशन आपकी क्या है होनी चाहिए। तो इस केस में गाइस लाइक जब भी आप OSPF start करते हो तो राइट now guys मैंने कोई भी routing नहीं कर रखी, तो जस्ट मैंने क्या आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर रखे है। लाइक जो आपका टेन का सेगमेंट है गाइज ये आपने एयरटेल लिंक के ऊपर दिया हुआ है और ये दूसरा मेरा क्या टाटा का लिंक है और ये मेरा क्या लैन है। ओके, तो इस केस में गाइस क्या करते हो आप OSPF process start करते हो।
उसके बाद सिंपली गाइस आपको क्या करना है, OSPF on करना है इस राउटर के इंटरफेस के ऊपर। Okay, so like router OSPF process 1, और उसके बाद गाइस मैं नेटवर्क कमांड के थ्रू भी क्या मैं इंटरफेस के ऊपर क्या OSPF on कर सकता हूँ, but guys this is an old way. और सेकंड मेथड गाइस क्या जो न्यू वे है, आप स्पेसिफिक इंटरफेस के ऊपर जाके आप OSPF protocol को क्या करोगे, ऑन करोगे। तो इस केस में गाइस लाइक जो मेरे इंटरफेस है लाइक 10.1.1 जो कि मेरा एयरटेल का लिंक है, तो इसके ऊपर मैं guys like OSPF process क्या है ऑन कर रहा हूँ। और सिंपली गाइस आप ये भी कह सकते हो लाइक 0.0.0 255 255 255 एरिया 0। तो दिस मीन्स गाइस लाइक इस नेटवर्क स्टेटमेंट का मतलब क्या है, किसी भी इंटरफेस के ऊपर क्या है कोई भी आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर है तो जीरो जीरो मीन्स क्या है ऑल आईपी एड्रेस, और wild card mask this means guys I don't care, मतलब किसी हर एक इंटरफेस के ऊपर क्या है OSPF क्या हो जाए ऑन हो जाए। इसका रिजल्ट गाइस अगर आप देखोगे like show IP OSPF interface brief, तो आप गाइस आपको पहले चेक करोगे लाइक इस राउटर के ऊपर किस किस इंटरफेस के ऊपर क्या है आप OSPF आपने ऑन कर रखा है, तो show IP OSPF interface brief, तो ये आपको दिखा देगी लाइक जितने भी मेरे तीन इंटरफेस थे तीनों के ऊपर क्या है मेरा OSPF क्या हो गया, मेरा क्या हो गया ऑन हो गया। और ये सारे क्या है इन सब ये इनकी क्या है लिंक कॉस्ट है बाय डिफ़ॉल्ट। तो बाय डिफ़ॉल्ट का जो OSPF का फॉर्मूला होता है मैं उसके ऊपर डिपेंड नहीं रहता, क्योंकि वो फॉर्मूला क्या है guys that is very old. जब लाइक जब ये OSPF protocol design किया था तो जो इंजीनियर था उसको नहीं पता था लाइक इन फ्यूचर हमारे पास क्या गीगाबिट या टेन जी बी के लिंक आ जाएंगे। तो बाय डिफ़ॉल्ट गाइस ये जो OSPF का जो मैट्रिक फॉर्मूला है वो क्या है, अगर आपके पास लिंक फास्ट ईथरनेट का है इसकी कॉस्ट वैल्यू भी क्या है वन कैलकुलेट करता है। अगर आपके पास गीगाबिट का लिंक है इसकी कॉस्ट भी क्या है वन कैलकुलेट कर, कर, करता है। और अगर आपके पास टेन जी बी का लिंक है इसकी लिंक इसकी कॉस्ट वैल्यू भी क्या है वन कैलकुलेट करेगा। And definitely guys like we know the difference, okay, like obviously ten G B क्या है ज़्यादा फास्टर है as compare to gigabit, okay, और गीगाबिट ज़्यादा फास्टर है as compare to fast ethernet, okay. तो कभी भी गाइज आप जो डिफ़ॉल्ट कॉस्ट वैल्यू है इसके ऊपर डिपेंड नहीं रहते। तो जो आपको लिंक प्राइमरी बनाना है उस इंटरफेस के जाके आप एक कमांड कॉन्फ़िगर करोगे like I P O S P F cost 5 और मे बी 10, और जो आपका सेकेंडरी लिंक बनाना जिसको आपको उसकी कॉस्ट क्या आप हायर रखोगे, ओके। तो इस केस में गाइस लाइक मैं जो डिफ़ॉल्ट कॉस्ट वैल्यू है मैं उसके ऊपर क्या है डिपेंड नहीं रहूँगा। एंड देन गाइस हम क्या करते हैं दूसरे राउटर यानी कि बेंगलोर राउटर के ऊपर क्या OSPF हम ऑन करते हैं। तो ये लाइक इस राउटर पे जो मैं OSPF on कर रहा हूँ guys I will use a new way. So let's say router OSPF 1, तो ये मैंने ग्लोबली प्रोसेस क्या कर दिया, मैंने ऑन कर दिया। क्योंकि यहाँ पे जो न्यू कमांड है वो क्या है, मोर स्पेसिफिक है। तो डेफिनेटली गई लाइक जिस इंटरफेस के ऊपर क्या है आपको OSPF ऑन करना है तो उस इंटरफेस पे आप जाओगे, then IP OSPF 1 area 0। Okay, तो दैट मीन्स क्या है, इस इंटरफेस के ऊपर जो भी आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर होगा उसके ऊपर क्या है OSPF क्या हो जाएगा आपका ऑन हो जाएगा, और जो इस इंटरफेस के साथ गई जो नेटवर्क अटैच्ड होगा वो क्या है एडवर्टाइज होना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट गाइस जो मेरा इंटरफेस है which is gigabit 0 via 1 IP OSPF 1 area 0। And guys जो मेरा लैन इंटरफेस है विच इज़ एक्चुअली जो मैंने लूप बैक इंटरफेस बना रखे हैं, तो इसके ऊपर भी क्या है मैं I P O S P F 1 area 0 मैंने क्या करूँ कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ। तो guys this is minimum configuration. Okay, like अगर आपको OSPF रन करना है तो मेक श्योर जो आपके इंटरफेस है उन सबके ऊपर क्या है OSPF क्या आपका रन होना चाहिए। और देन गाइज अगर आप routing चेक करोगे तो यू सी लाइक अगर मैं चेक करता हूँ शो I P राउट, तो मेरे पास क्या है लाइक कुछ ओ से क्या है रूट आ रहे हैं। तो ये मेरा जो सबनेट है ये बेसिकली क्या है बेंगलोर का लैन सबनेट है। अगर अगर, अगर मैं पिंग करता हूँ ping 192.168.2.1 source IP my LAN IP, तो पहली बात गाइज क्या है, हम routing कर रहे हैं तो हमें पहले क्या है रिचबिलिटी मिलनी चाहिए जो कि मिल रही है। यू सी लाइक जो दिल्ली का लैन है वो अब कम्युनिकेट कर रहा है किससे, बेंगलोर लैन से। बट राइट नाउ गाइज अगर आप देखोगे अभी क्या हो रहा है, जो मेरी कॉस्ट वैल्यू है वो डिफ़ॉल्ट है, तो O S, OSPF में अभी क्या है ECMP हो रही है। लेकिन मेरी जो रिक्वायरमेंट है गाइज, मैंने एयरटेल लिंक को प्राइमरी लिंक बनाना है और टाटा लिंक को गाइज मैंने क्या बनाना है, सेकेंडरी लिंक बनाना है। तो इस केस में गाइज मैं सिंपली लाइक जो मेरा एयरटेल का लिंक जिस इंटरफेस के ऊपर टर्मिनेट है तो I P O S P F cost 5, और जो मेरा टाटा का लिंक है which is 0 by 1 I P O S P F cost 10। तो इस केस में गाइज अगर आप दोबारा चेक करते हो शो आई पी राउट, तो ये राउट अब गाइज आपको सिंपली सिम, आ, इस लिंक के ऊपर दिखा रहा है। Let me guys again run the command show I P route. तो ये आपको जो अभी क्या है एयरटेल लिंक से क्या है प्राइमरी दिखा रहा है। तो इस केस में गाइज अगर आप दोबारा कम्युनिकेशन चेक करोगे तो आपकी कम्युनिकेशन हो रही है। और अगर, अगर गाइज मैं ट्रेस राउट करता हूँ, let's say no IP domain lookup, और अगर गाइज मैं ट्रेस राउट करता हूँ बेंगलोर के लैन को और source IP is my LAN IP, तो इस केस में गाइज जो ट्रैफिक है वो आपका क्या है, एयरटेल लिंक के थ्रू ही आ रहा है। And guys one one more thing, जो गाइस जो ट्रेस राउट है वो आपको जस्ट क्या है वन वे ट्रैफिक बताती है। तो इस केस में गाइस लाइक जो आप ट्रेस राउट कर रहे हो तो you are sitting on Delhi router, okay, and हम हम क्या कर रहे हैं, हम बेंगलोर लैन आईपी को हम क्या कर रहे हैं, ट्रेस राउट कर रहे हैं। तो इस केस में लाइक जो ट्रेस राउट है वो आपको दिखा रहा है ट्रैफिक इस लिंक के थ्रू जा रहा है। बट गाइस अगर आपको रिवर्स ट्रैफिक चेक करना है तो रिवर्स ट्रैफिक के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उल्टा ट्रेस करना पड़ेगा, यानी कि आपको बेंगलोर राउटर से दिल्ली राउटर का लैन आईपी क्या है ट्रेस राउट करना पड़ेगा। तो गाइस जो ट्रेस राउट है वो आपको क्या वन वे ही बताता है। अगर आपको लाइक अपना outgoing as well as incoming traffic check करना है तो आपको गाइस दोनों तरफ से ट्रेस आउट करना पड़ेगा। तो आपको फॉरवर्ड ट्रेस रूट भी करना पड़ेगा और आपको रिवर्स ट्रेस रूट भी करना पड़ेगा। तो इस केस में गाइस जो मैंने कॉस्ट वैल्यू चेंज करी है वो सिंपली मैंने इस राउटर पे करी है। तो इस राउटर पे मैंने कॉस्ट वैल्यू डिफाइन कर दी फाइव और इस इस लिंक पे गाइस मैंने कॉस्ट वैल्यू डिफाइन कर दी टेन, लेकिन जो रिटर्न ट्रैफिक है गाइस वो डिसाइड करेगा ये राउटर। अभी इसी इस राउटर के ऊपर गाइस मैंने इन इंटरफेस के ऊपर कोई कॉस्ट वैल्यू चेंज नहीं करी। तो गाइस जब रिप्लाई ट्रैफिक आएगा 192.168.2.1, सोर्स आईपी आपका ये होगा और डेस्टिनेशन आईपी क्या होगा आपका दिल्ली का लैन। तो इस केस में गाइस अगर ये राउटर के ऊपर जो इस डेस्टिनेशन के लिए अगर बेस्ट पाथ टाटा लिंक के थ्रू है तो गाइस ये क्या हो जाएगी आपकी असिमेट्रिक routing हो जाएगी। तो आउटगोइंग ट्रैफिक आपके आपका एयरटेल से जा रहा है और मे बी जो आपका रिटर्न ट्रैफिक है वो टाटा से जा रहा है। तो इस केस में guys you you need to remember, okay, जब भी आप कॉस्ट चेंज करोगे तो आपको दोनों राउटर पे डिफाइन करनी पड़ेगी। तो अगर आपके पास रिक्वायरमेंट आती है आपको एयरटेल लिंक को प्राइमरी बनाना है तो आपको इस लिंक के ऊपर भी क्या है कॉस्ट फाइव करनी पड़ेगी और इस तरफ भी जाके क्या है आपको कॉस्ट क्या है फाइव करनी पड़ेगी। और दूसरा जो मेरा टाटा का लिंक है इस तरफ भी मैं कॉस्ट क्या करूँगा हाई रखूँगा टेन और इस तरफ भी कॉस्ट मैं रखूँगा मैं हाई रखूँगा। So if I show you guys like अगर मैं बेंगलोर राउटर पे आपको दिखाता हूँ routing टेबल, तो बेंगलोर राउटर पे अभी भी अगर आप चेक करोगे तो ई सी एम पी हो रखी होगी। तो शो I P route, क्योंकि अभी भी ये क्या है लाइक लैन सबनेट के लिए दिल्ली के लिए ई सी एम पी कर रहा है। तो ई सी एम पी मीन्स क्या है, इक्वल कॉस्ट मल्टीपल पाथ, जो मैंने आपको कल बताया था, ओके। तो इस केस में गाइस हम क्या करेंगे, जो हमारी रिक्वायरमेंट थी, जो मेरा इंटरफेस है guys which is gigabit zero आया वन, तो इस साइड गाइस इस लिंक के ऊपर क्या हमारा एयरटेल का लिंक लगा हुआ है, तो I P O S P F cost five, और जो मेरा दूसरा लिंक है गीगाबिट जीरो वाई जीरो, तो इस तरफ गाइस इनका टाटा का लिंक लगा हुआ है I P O S P F cost टेन। ओके, तो शो आईपी राउट गाइस अब जब मार रहे हो तो अभी क्या है, ये राउट क्या आप, आपका अपडेट हो जाएगा। इसी लाइक अभी आपका क्या है, रिवर्स ट्रैफिक भी क्या है, एयरटेल से जा रहा है। तो रिवर्स ट्रैफिक है अगर आपको चेक करना तो आप उल्टा ट्रेस राउट करोगे तो लाइक जो दिल्ली का लैन था which is 192, guys let me disable the domain lookup, no IP domain lookup and trace route. तो जो मेरा दिल्ली का लैन है which is 1.1, source IP is my LAN IP which is 192.168.2.1। तो अगर आप देखोगे अभी रिवर्स ट्रैफिक भी क्या है आपका एयरटेल से जा रहा है। तो ये हमारी रिक्वायरमेंट थी। एंड डेफिनेटली गाइज इस केस में अगर आपके पास अगर ये लिंक डाउन हो जाता है एयरटेल का, तो OSPF में गाइज क्या है, डायनामिक routing का यही फ़ायदा है, अपने आप ही आपका ट्रैफिक है दूसरे लिंक के ऊपर क्या मूव हो जाएगा, आपको कोई I P S L configure करने की ज़रूरत नहीं है। बट क्वेश्चन ये उठता है गाइज, अगर मेरा प्राइमरी लिंक डाउन हो जाता है तो कितने टाइम बाद अपने आप इस लिंक के ऊपर क्या ट्रैफिक मूव होगा। And guys in case guys अगर आपके पास क्या पैकेट ड्रॉप इशू आ रहा है या हाई लेटेंसी आ रही है एयरटेल लिंक के ऊपर, तो उस केस में डेफिनेटली गाइज OSPF को नहीं पता चलेगा, तो आपको मैनुअली आपको टाटा लिंक को क्या है प्राइमरी बनाना पड़ेगा। तो इस केस में गाइज सिंपली लाइक जब भी अभी अगर आप चेक कर रहे हो तो एयरटेल लिंक की कॉस्ट क्या है 5 और टाटा लिंक की क्या है 10। इन केस गाइज अगर आपको टाटा लिंक को प्राइमरी बनाना है तो दोनों तरफ क्या है आप टाटा लिंक की कॉस्ट क्या है मे बी लेस देन 5 रख दोगे, 4 रख दोगे मे बी। ओके, तो देखो कितना ईजी है OSPF में ट्रैफिक मूव करना as compare to other routing protocol. Okay, however guys like जो BGP है, BGP की क्या है मोर एडवांटेज है over OSPF। That is why guys like OSPF और BGP मेनली यूज होता है आपका रियल टाइम में। ओके, और most of the question guys interview में आपके इसी दोनों प्रोटोकॉल में क्या है पूछे जाएंगे।